Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं phylum Arthropoda general characters and classification के बारे में, यानी संघ आर्थ्रोपोडा के सामान्य लक्षण और उसके वर्गीकरण के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हमारा फोकस जनरल कैरेक्टर्स पर रहेगा। क्लासिफिकेशन के सिर्फ हम ब्रीफ आइडिया या उसका सिर्फ आउटलाइनिंग के बारे में समझेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पर बहुत सारी फ़ोटोग्राफ दिखाई पड़ रही है, तो हमें पहले तो हमें इन फोटोग्राफ से हम इन एनिमल्स के बारे में फेमिलियर हो जाएं ताकि इनके करेक्टर जब हम पढ़ें तब थोड़े हमारे लिए आसान हो जाएं। तो यहाँ आर्थ्रोपोडा के कुछ एनिमल्स जैसे कि स्पाइडर जो कि आपने देखा होगा, स्कॉर्पियन जिसको बिच्छू के रूप में जानते हैं हिंदी में, क्रैब केकड़ा है, एंट्स चींटियाँ हैं, पेरीप्लेनेटा कॉकरोच, इसके अलावा बटरफ्लाई, ये आपने एनिमल्स सामान्यतः देखे होंगे। इसके अलावा दो एनिमल्स और हैं जिन्होंने जिन आप लोगों ने शायद कम देखा हो या किसी ने देखा ही नहीं हो, जैसे कि पेलीमोन है जिसको प्रॉन के नाम से जानते हैं, सामान्यतः इसको प्रॉन कहा जाता है, झींगा मछली के नाम से जानते हैं। ये एक आर्थ्रोपोड एनिमल्स हैं। इसके अलावा एक और एनिमल्स हैं जिसको शायद ही किसी ने देखा होगा, ये लिमुलस है जिसको किंग क्रैब के नाम से जानते हैं और ये मैरीन वाटर में पाया जाता है, समुद्री पानी में पाया जाता है। ये इस तरह का दिखाई पड़ता है। इसके अलावा स्कोलोपेंड्रा जो एनिमल्स हैं वो भी शायद आपने देखा होगा। इसके अलावा कुछ और भी इसमें एग्जाम्पल्स हैं, कुछ और भी जीव हैं जिन जिससे हम इस फाइलम से और भी फेमिलियर हो सकें, इन फाइलम के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। इसलिए यहाँ पर कुछ और फोटोग्राफ को हम देखते हैं, जैसे कि एफिड्स जो कि पेड़ों की पत्तियों के ऊपर पाए जाते हैं और इनका रस ग्रहण करते हैं। लेपिस्मा जिसको सिल्वर फिश के नाम से जानते हैं, और लेपिस्मा जो पुरानी बुक्स होती है उनके अंदर ये पाई जाती है और उनको नुकसान पहुंचाती है। ये फिश नहीं है, ये एक आर्थ्रोपोडा है, ये आप बात ध्यान रखेंगे। लेपिस्मा जिसको सिल्वर फिश के नाम से जानते हैं। ग्रास होपर्स, ये ग्रास के ऊपर आपने आँख के ऊपर, आंकड़े के ऊपर ये देखा होगा। लोकस्ट, टिड्डी इसको हिंदी में कहते हैं, और ये ग्रिगरीस नेचर की होती है, समूह में रहने वाली होती है और फसलों को चट कर जाती है, नुकसान पहुंचाती है। सिकाड़ा, जंगलों में इसकी आवाज़ आती है, ज़ोर ज़ोर से ये आवाज़ करता है, ये एक इंसेक्ट है। बी, बी से आप हनी बी से फेमिलियर हैं ही, क्योंकि आपने शहद अपने जीवन काल में कभी ना कभी ग्रहण किया होगा या आपने हनी कॉम देखा होगा, मधुमक्खी का छत्ता आपने देखा होगा। साइक्लोप्स एक्वेटिक एनिमल्स है जो कि आर्थ्रोपोडा का है।
वास्प जिसको ततैया के नाम से जानते हैं, बीटल्स, कई तरह के बीटल्स आपने आसपास देखे होंगे। हाउस फ्लाई, घरेलू मक्खी, ये भी अपने आसपास आप घरों में देखते ही हैं। टर्माइट्स, टर्माइट जिसको हिंदी में दीमक कहते हैं, दीमक आप बारिश के टाइम में जब हमारी लाइटें, रात के समय लाइटें जो होती हैं वहाँ पर ये इकट्ठी हो जाती है और उड़-, उड़ती हुई आपको दिखाई पड़ती है। बाद में कुछ समय के पश्चात इनके विंग्स झड़ जाते हैं और ये वापस ज़मीन में चले जाते हैं। डैमसिल फ्लाइज, ये भी आपने अपने आसपास पानी, वाटर बॉडीज़ के आसपास देखा होगा। मॉथ्स, मॉथ्स बटरफ्लाई के समान दिखाई पड़ते हैं, लेकिन ये, अ, बटरफ्लाई से थोड़े अलग होते हैं। ब-, मॉथ्स नॉक्टर्नल होते हैं, रात्रिचर होते हैं, रात्रि में ये उड़ते हैं। इनके एंटीना में डिफरेंस पाया जाता है, बॉडी स्ट्रक्चर में भी डिफरेंस होता है। ड्रैगन फ्लाई भी आपने देखा होगा, डैमसिल फ्लाई और ड्रैगन फ्लाई दिखने में लगभग समान होते हैं, इनमें थोड़ा-थोड़ा डिफरेंस होता है, इनका ऑर्डर सेम ही होता है लेकिन। और मॉस्किटो, मॉस्किटो से तो आप फेमिलियर ही हैं। अब सबसे पहले हम इस फाइलम में शुरुआत करते हैं इसके सामान्य परिचय के बारे में। तो परिचय में सबसे पहले हम बात करते हैं, इस शब्द का मतलब समझते हैं आर्थ्रोपोडा का। Phylum Arthropoda word origin from Greek word, Greek language के कुछ शब्द हैं उनसे आर्थ्रोपोडा का उद्भव हुआ है। जैसे कि आर्थ्रोज, आर्थ्रोज का मतलब होता है जॉइंट और पोडा का मतलब होता है अपेंडेजेस। अपेंडेजेस मीन्स क्या हुआ, these animals contain jointed appendages. मतलब ये हुआ कि इनके, अ, ये जो एनिमल्स होते हैं इनके शरीर पर जॉइंटेड अपेंडेजेस पाए जाते हैं। जॉइंटेड अपेंडेजेस का मतलब क्या होता है, जैसे कि मेन बॉडी का पार्ट के अलावा, मेन बॉडी पार्ट जैसे कि यहाँ पर ये मक्खी में हम देखें तो मेन बॉडी पार्ट में इसका हेड हो गया, ये इसका थोरेक्स हो गया और ये इसका एब्डोमेन हो गया। इसके अलावा इनसे जुड़े हुए स्ट्रक्चर्स जैसे कि यहाँ पर लेग आपको दिखाई पड़ रही है, आगे की तरफ जो एंटीना पाए जाते हैं ये इसके अपेंडेजेस होते हैं। तो ये जो अपेंडेजेस हैं इनमें जॉइंटेड फॉर्म में पाए जाते हैं, यानी टुकड़ों में पाए जाते हैं। आप देख पा रहे होंगे डायग्राम में भी, जैसे कि ये एक टुकड़ा है टांग का, इसकी लेग का, ये भी एक टुकड़ा है। तो इसमें इस तरह के जॉइंटेड अपेंडेजेस पाए जाते हैं। ऐसे ही जो एंटीना है, एंटीना को भी जब आप माइक्रोस्कोप के नीचे देखेंगे तो वो भी इस तरह से छोटे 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 जॉइंटेड फॉर्म में दिखाई पड़ता है। तो इसी से इसको फाइलम को नाम दिया गया है। जितने भी इसमें एनिमल्स हैं, आप चाहें स्कॉर्पियन की लेग्स को देखें या केकड़े की लेग्स को देखें या एक स्पाइडर की लेग्स को देखेंगे तो भी, या इनके एंटीना को देखेंगे तो इसी तरह की संरचना आपको दिखाई पड़ती है, यानी जॉइंटेड अपेंडेजेस इनमें पाए जाते हैं।
Phylum Arthropoda was established by the von Siebold. Von Siebold द्वारा फाइलम आर्थ्रोपोडा को एस्टेब्लिश किया गया था। This is the largest phylum, ये एक सबसे बड़ा फाइलम है in the animal kingdom. Animal kingdom में सबसे बड़ा जो फाइलम अगर आपसे पूछा जाता है तो वह फाइलम आर्थ्रोपोडा है। इन विच इंक्लूड्स, जिसके अंदर शामिल होते हैं इंसेक्ट्स, स्पाइडर्स होते हैं, स्कॉर्पियंस होते हैं, क्रैब्स होते हैं, लोबस्टर्स होते हैं, बहुत सारे माइट्स होते हैं, टिक्स जो होते हैं, ये सभी इन्हीं में शामिल होते हैं, खटमल होते हैं, जूं जो होती है, ये सभी इनमें शामिल करते हैं। Over two thirds of all named species on the earth belong to the phylum Arthropoda. एक जनरल स्टेटमेंट है कि क्योंकि कई बार ये पूछा जा सकता है, लगभग टू थर्ड जो, अ, जितनी भी एनिमल्स स्पीसीज रिपोर्ट की गई है वो आर्थ्रोपोडा से संबंध रखते हैं। Two third of all named species, ये जो टू थर्ड जितनी भी स्पीसीज आर्थ्रोपोडा की है ये एक रफ एस्टिमेटेड है, लेकिन वास्तविकता में हम जाएं तो उसको हम देखते हैं around 82% of all known species of animals belong to phylum Arthropoda. ये एग्जैक्ट है, यानी जितने भी एनिमल्स हैं उनमें 82% फाइलम आर्थ्रोपोडा की जातियां हैं और रिमेनिंग जो 18% है वो बाकी दूसरे जो फाइलम हैं उनसे संबंधित हैं। In total animals of Arthropoda 83% belong to insect. अगर हम आर्थ्रोपोडा के अंदर ही हम बात करें, अगर हम आर्थ्रोपोडा के अंदर बात करें कि आर्थ्रोपोडा में कई तरह के एनिमल्स हैं, उन आर्थ्रोपोडा में हम ये टोटल आर्थ्रोपोडा को 100% मानकर उनमें हम अगर इंसेक्ट का प्रतिशत देखें तो लगभग 83% इंसेक्ट की स्पीसीज रिपोर्ट की गई है, यानी सबसे ज़्यादा आर्थ्रोपोडा में इंसेक्ट शामिल होते हैं। Insect are around 70% of total animals. और अगर हम टोटल एनिमल्स में बात करें, जितने भी एनिमल्स हैं उनमें इंसेक्ट का कंट्रीब्यूशन बात करें तो लगभग 70%, 70% इंसेक्ट के द्वारा अपना योगदान किया जाता है, यानी 70% जो है वो इंसेक्ट हैं। Arthropods are most successful animals. इतना सारा पाए जाने के पीछे कारण क्या है? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल एनिमल्स हैं इस, अ, टेरेस्ट्रियल हैबिटेट पे and aquatic and aquatic habitat पर। Due to their chitinous exoskeleton, एक तो उनका कारण ये है कि उनके बॉडी के ऊपर काइटिनस एक्सोस्केलेटन पाया जाता है, और दूसरा जो कारण है वो है जॉइंटेड अपेंडेजेस का पाया जाना।
काइटिनस जो एक्सोस्केलेटन है इनको प्रतिकूल परिस्थितियों से बचाने का कार्य करता है और जॉइंटेड अपेंडेजेस इनके ऊपर जो संधि युक्त उपांग पाए जाते हैं तो वो इनको फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करते हैं, कई तरह के जो वातावरणीय परिस्थितियाँ उनसे बचने में मदद करते हैं। यहाँ एनिमल्स में आप देख भी सकते हैं कि इनके शरीर के ऊपर जॉइंटेड अपेंडेजेस आपको दिखाई पड़ रहे हैं और ये अलग-अलग तरह के हैबिटाट में पाए जाते हैं। जैसे कि आप जानते हैं मक्खी उड़ सकती है, स्कॉर्पियन मिट्टी में आराम से रह लेता है और प्रीडेशियस नेचर का होता है, भोजन को मार पकड़ कर खाने वाला होता है। केकड़ा भी पानी में रह लेता है, मकड़ियाँ कई तरह की हैबिटाट में आराम से रह लेती है। अब हम बात करते हैं फाइलम आर्थ्रोपोडा के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में, सामान्य लक्षणों के बारे में बात करते हैं, जिसमें हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं नंबर ऑफ स्पीसीज से कि फाइलम आर्थ्रोपोडा में कितनी स्पीसीज अब तक रिपोर्ट की गई है। A total of twelve lakh fifteen seven thousand forty arthropods species are reported throughout the world. Approximately साढ़े बारह लाख स्पीसीज आर्थ्रोपोडा की है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हैबिट एंड हैबिटाट की, यानी ये एनिमल्स कहाँ पर पाए जाते हैं। These animals are found in all type of habitats. सब तरह के जो हैबिटाट्स हैं उनमें ये पाए जाते हैं, क्योंकि हमने बात की कि इसका कारण दो है कि ये कई तरह के हैबिटाट में रह सकते हैं, क्योंकि इनमें जॉइंटेड अपेंडेजेस पाए जाते हैं और इनकी बॉडी के ऊपर काइटिनस एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है। ये एक्वेटिक मीडियम में भी पाए जा सकते हैं, टेरेस्ट्रियल यानी स्थल भाग पर भी पाए जा सकते हैं, मिट्टी के अंदर की तरफ भी पाए जाते हैं, सरफेस पे तो पाए जाते हैं, मिट्टी के अंदर भी बिल बनाकर ये पाए जाते हैं, एरियल हवा के में भी वायवीय भी ये होते हैं। Some are present as parasites in plants and animals. कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो प्लांट्स और एनिमल्स के ऊपर परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं लोकोमोशन की, यानी गमन की बात करते हैं। बाई जॉइंटेड अपेंडेजेस, ये जॉइंटेड अपेंडेजेस इनमें अपेंडेजेस के रूप में जैसे लेग इनमें पाई जा रही है तो इनके द्वारा ये गमन करते हैं, पैरों के द्वारा, लेग्स के द्वारा इनमें गमन होता है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, शारीरिक संगठन किस प्रकार का होता है तो इसके बारे में हम जान चुके हैं। Organ system level of body organisation पाया जाता है, हम ये बारे में जान चुके हैं कि ऑर्गन सिस्टम लेवल का जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है वो फाइलम एस्केलमिन्थीज से शुरू हो जाता है और टिल एनेलिडा और आर्थ्रोपोडा और इससे आगे जितने भी फाइलम हैं उन सब में organ system level of body organisation पाया जाता है। बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं कि इनकी बॉडी की स्ट्रक्चर कैसे होती है, तो बॉडी है पेयर्ड अपेंडेजेस, बॉडी के ऊपर पेयर अपेंडेजेस पाए जाते हैं। The body is divided into three parts. इनका जो बॉडी होता है, इनका जो शरीर होता है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है।
पहला जो पार्ट होता है वो हेड है, दूसरा जो पार्ट है वो थोरेक्स एंड तीसरा जो पार्ट है वो है एब्डोमेन। जैसे कि हम डायग्राम के माध्यम से भी देख सकते हैं, जैसे कि ये एक कोई एक आर्थ्रोपोड्स है, इसमें आगे का जो भाग है ये है हेड पार्ट, उसके आगे ब्लू कलर में जो है वो है थोरेक्स रीजन और रेड कलर में जो दिखाया गया है वो है इसका एब्डोमेन, यानी इसका शरीर तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। इन सम एनिमल्स, लेकिन कुछ एनिमल्स में head and thorax is combined, जो हेड है और थोरेक्स है ये आपस में फ्यूज हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं एंड फॉर्म्ड सिफेलोथोरेक्स, और सिफेलोथोरेक्स का निर्माण करते हैं। ऐसा किस में होता है? ऐसा प्रोन में होता है। Body contains high grade of cephalization, body में हाई ग्रेड ऑफ सिफेलाइजेशन यानी हेड इसमें सिर जो है वो पूरी तरह से स्पष्ट होता है। इससे पहले जितने भी हमने फाइलम पढ़े हैं उनमें हेड इतना क्लियर नहीं है जितना कि आर्थ्रोपोडा में क्लियर होता है। Body is covered by thick chitinous cuticle, body के ऊपर मोटी काइटिनस से बनी हुई क्यूटिकल पाई जाती है। जैसे कि आप यहाँ एक बीटल जो आपको दिखाई पड़ रहा है उसमें ये काइटिन का एक्सोस्केलेटन जो कि काफ़ी मोटा होता है, थिक होता है। अब हम बात करते हैं जर्म लेयर्स की। जर्म लेयर्स ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स हैं, यानी इनमें थ्री लेयर्स पाई जाती है एम्ब्रियोनिक स्टेज में, एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म, जिनसे एडल्ट में कई तरह के ऑर्गन्स डेवलप हुए होते हैं। Body symmetry, bilateral symmetrical animals हैं ये। बॉडी प्लान के बारे में बात करें तो tube within tube body plan इनमें पाया जाता है, यानी पूरा शरीर एक ट्यूब के समान माना जाता है और इस पूरे बॉडी के अंदर एक ट्यूब जो कि एलिमेंट्री कैनाल यानी माउथ और एनस इनमें पाई जा रही है, तो वो जो डाइजेस्टिव या एलिमेंट्री कैनाल है वो भी एक ट्यूब है, यानी शरीर एक ट्यूब और डाइजेस्टिव जो ट्रैक्ट है वो भी एक ट्यूब का इनमें बॉडी प्लान पाया जाता है। सिलोम, इनमें ट्रू सिलोम पाई जाती है, ये सिलोमेट एनिमल्स हैं और सिलोम का जो टाइप होता है वो साइजोसील प्रकार का होता है। Coelom is called haemocoel. Arthropoda में सिलोम को हीमोसील कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? Due to its filled by haemolymph, क्योंकि इसमें हीमोलिम्फ भरा हुआ होता है। Coelom is reduce, coelom reduce होती है and restricted to reproductive and excretory organs. Coelom reduce होकर सिर्फ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में और एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स है उनमें ही ये पाई जाती है। नेक्स्ट है सेगमेंटेशन। बॉडी is segmented, इनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है। आपको मैंने शायद पहले ही बता दिया कि, अ, Arthropoda Phylum Phylum एनेलिडा और फाइलम कोर्डेटा, इनमें ही ट्रू सेगमेंटेशन पाया जाता है, वास्तविक खंडीभवन इनमें ही पाया जाता है, इन तीन फाइलम में ही पाया जाता है।
यहाँ पर मेटामेरिकली सेगमेंटेशन पाया जाता है। तो segmentation is the division of body planes into a series of reproductive repetitive segments के रूप में यहाँ पर पाया जाता है। स्केलेटन सिस्टम के बारे में बात करते हैं। The body of arthropods is covered by chitinous exoskeleton. इनका जो शरीर होता है वो काइटिनस एक्सोस्केलेटन से घिरा हुआ होता है। Exoskeleton is a dead that is secreted by hypodermis. Exoskeleton इनमें डेड होता है, यानी ये मृत होता है, और जो एक्सोस्केलेटन का जो सिक्रीशन किया जाता है वो हाइपोडर्मिस की कोशिकाओं के द्वारा किया जाता है। इनमें एक स्पेसिफिक प्रोसेस होती है जिसको मोल्टिंग कहते हैं, जिसको हिंदी में निर्मोचन कहते हैं। Moulting is a process in which outer cuticle is expelled out due to body growth. यानी बाहर का जो आवरण होता है, काइटिन का बना हुआ जो आवरण होता है, उसको तोड़कर बॉडी बाहर आ जाती है। तो यह जो प्रोसेस होती है इसको मोल्टिंग कहते हैं। इसको हम एक डायग्राम के माध्यम से भी समझ सकते हैं। जैसे कि ये एनिमल्स था पहले, तो इसमें बाहरी बाहर की तरफ जो कवच था, क्यूटिकल का कवच था, ये बाहर का आवरण इनमें बढ़ता नहीं है, इनके शरीर का आकार बढ़ता रहता है। तो जैसे ही शरीर का ज़्यादा आकार बढ़ जाता है तो ये इस बाहर के क्यूटिकल के आवरण को तोड़कर अपने इस शरीर से, इसके बाहर के कवर से इन अपना बॉडी बाहर कर लेते हैं और बाहर आ जाते हैं। फिर इनमें एक नया क्यूटिकल का आवरण, एक्सोस्केलेटन का निर्माण, बाह्य कंकाल का निर्माण हो जाता है और फिर उसको वापस उससे भी ये अलग होते हैं। जैसे जैसे इनकी बॉडी ग्रोथ होती है, एक अवस्था से जब दूसरी अवस्था में जाते हैं तो इनकी शरीर की ग्रोथ होती है। तो ये ग्रोथ एक्चुअली इनकी मोल्टिंग प्रोसेस कहलाती है, जिसमें ये बाहर की क्यूटिकल को तोड़कर बाहर आ जाते हैं और फिर धीरे धीरे इनमें ग्रोथ अवस्था आती रहती है। नेक्स्ट है मस्कुलेचर सिस्टम। यहाँ इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर वेल डेवलप मस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। सीलिएटेड एपिथेलियम एब्सेंट होती है, यानी इस phylum Arthropoda में सीलिया कहीं पर भी नहीं पाए जाते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा स्ट्रिएटेड मसल्स आर फाउंड, जो रेखित पेशियां होती हैं पहली बार Arthropoda phylum में ही देखने को मिलती है, यानी first appearance in this phylum. Striated यानी रेखित पेशियां इसी फाइलम में पहली बार देखने को मिली है। ये इंपॉर्टेंट बात है और आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है डाइजेस्टिव सिस्टम। डाइजेशन के बारे में बात करते हैं। हमने जाना कि इनमें tube within tube body plan पाया जाता है, मीन्स माउथ और एनस पाया जाता है, यानी कंप्लीट एलिमेंट्री इनमें कैनाल पाई जाती है। तो well developed digestive system is present होता है। Different mouth part, mouth appendages are present for feeding.
इनके जो जी, ये जो जीव हैं इनमें माउथ में, खासकर इंसेक्ट में माउथ मॉडिफाई हो जाता है, उनका फूड के आधार पर बदल जाता है। जैसे कि biting and chewing, biting and chewing काटने और चबाने वाले जो मुखांग पाए जाते हैं या मुँह के, के जो अपेंडेजेस पाए जाते हैं उनमें एग्जाम्पल है कॉकरोच में, जिसको, जिसका जीनस है पेरीप्लेनेटा। इसके अलावा ग्रास होपर्स जो होते हैं वो भी बाइटिंग एंड चीविंग प्रकार के माउथ अपेंडेजेस रखते हैं। नेक्स्ट टाइप का mouth appendage pursing and sucking, ये होता है मॉस्क्यूटो यानी एनाफिलीज। मच्छर जब काटता है वो पहले भेदता है और फिर ब्लड को सक करने का काम करता है, चूसने का कार्य करता है। नेक्स्ट है chewing and lapping. Chewing and lapping पहले उसको क्रश करता है और फिर उसको अंदर निगलने का काम करता है, जैसे कि हनी बी में ऐसा किया जाता है, एपिस इसका जीनस होता है। स्पॉन्जिंग बहुत सॉफ्ट प्रकार का जो माउथ पार्ट्स है वो हाउस फ्लाई मस्का में पाया जाता है और साइफोनिंग प्रकार का बटरफ्लाई और मॉथ्स में पाया जाता है। डायग्राम के माध्यम से हम इनको समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर ग्रास होपर को दिखाया गया है, इनमें वेल डेवलप एक हमारा इनमें पाए जाने वाला डाइजेस्टिव सिस्टम दिखाई पड़ रहा है, माउथ और एनस पाया जा रहा है। कॉकरोच में इस तरह के माउथ पार्ट पाए जाते हैं। ये मक्खी का माउथ पार्ट्स है, ये हाउस फ्लाई का माउथ पार्ट्स है, ये मॉस्किटो मच्छर का माउथ पार्ट्स है और ये है बटरफ्लाई का माउथ पार्ट्स। ये है प्रोबोसिस जिसके द्वारा ये रस को ग्रहण, फूलों से रस को ग्रहण करने का कार्य किया जाता है इनके द्वारा। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। एक्सक्रीटरी सिस्टम में नाइट्रोजनी वेस्ट को बॉडी से बाहर किया जाता है। तो यहाँ पर एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन सिस्टम एक्सक्रीशन में और ऑस्मो रेगुलेशन दोनों में मदद करता है। एक्सक्रीशन ऑर्गन्स यहाँ पर टू टाइप्स के हैं, दो प्रकार के हैं। पहला है कॉक्सल, जिसको ग्रीन ग्लैंड्स के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये ग्लैंड्स एंटीना में पाए जाते हैं इसलिए इनको एंटीनल ग्लैंड्स भी कहते हैं। इसके अलावा इनको मैक्सिलरी भी कहते हैं, यानी इनके कई नाम हैं। तो इसके एग्जाम्पल देखें तो क्रस्टेशिया में जिसमें प्रॉन शामिल है, जिसको पेलीमोन के नाम से पेलीमोन जीनस है, प्रॉन कॉमन नाम है और क्रस्टेशिया इसकी क्लास है। ऐसे ही अरकनिडा जिसमें स्कॉर्पियन पेलमनियस शामिल है। तो अरकनिडा और क्रस्टेशिया में एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रूप में green gland, coxal gland, antennal gland या मैक्सिलरी पाई जाती है। जैसे कि डायग्राम में भी देख सकते हैं, ये किसी प्रॉन का आगे का भाग है, माउथ वाला पार्ट है।
तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये एक ब्लेडर दिखाई पड़ रहा है, ब्लेडर से जुड़ी हुई एक ट्यूब है और यहाँ लेबिरिंथ है और यहाँ पर ये एंड से एंड पॉइंट है। तो ये लगभग यहाँ पर एंटीना के पास में पाए जाते हैं, तो इसलिए इनको कॉक्सल ग्लैंड या एंटीनल ग्लैंड्स कहते हैं। दूसरे टाइप का जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स के रूप में पाया जाता है वो है मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स। मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स वो पाई जाती है स्कॉर्पियन में, यानी पेलमनियस में। यानी स्कॉर्पियन में जब आप ध्यान देंगे तो इसमें ग्रीन ग्लैंड्स या कोक्सल ग्लैंड भी पाई जाती है और इसके अलावा मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स भी एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रूप में पाई जाती हैं। इसके अलावा जितने भी इंसेक्ट हैं उनमें एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स के रूप में मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स पाई जाती है, जैसे कि कॉकरोच है उनमें Malpighian tubules, grasshoppers, house fly, mosquitoes और हनी बीज। जैसे कि यहाँ पर हनी बी में देख सकते हैं, ये एक हनी बी है और हनी बी में ये जो आपको येलोइश कलर की जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ये मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स है और ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रूप में कार्य करती है। Aquatic arthropods are excrete ammonia, जो कि जलीय आर्थ्रोपोड्स होते हैं, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स होते हैं, वो अमोनिया एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट के रूप में सिक्रीशन करते हैं। Major excrete excretory product is uric acid. Arthropoda में अगर मुख्य रूप से आपको पूछा जाए कि मुख्य रूप से एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या होता है तो वो यूरिक एसिड होता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ जो एनिमल्स होते हैं वो यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। जितने भी इंसेक्ट होते हैं वो सब यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। इसके अलावा जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल देख सकते हैं, in the arthropods example insect और स्पाइडर्स में भी यूरिक एसिड का सिक्रीशन किया जाता है टू कंजर्व वाटर। तो जो यूरिक एसिड का जो सिक्रीशन करते हैं उन एनिमल्स को हम यूरिकोटेलिक एनिमल्स कहते हैं, यूरिकोटेलिक एनिमल्स कहते हैं। और जो अमोनिया का सिक्रीशन करते हैं उनको हम अमोनोटेलिक एनिमल्स कहते हैं। अब यहाँ पर एक हमें एक स्कॉर्पियन बिच्छू के बारे में हमें एक विशेष बात ध्यान रखनी है कि scorpion excrete main waste is guanine. Guanine जो वेस्ट है, आ, वेस्ट के रूप में मुख्य रूप से सिक्रीट किया जाएगा। साथ ही साथ आ, एक और वेस्ट है जो कि एडेनिन के रूप में यहाँ पर सिक्रीट किया जाएगा और विद द यूरिक एसिड, यानी स्कॉर्पियन में ग्वेनिन, एडेनिन और यूरिक एसिड तीनों ही एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हैं, जिनमें मुख्य रूप से ग्वेनिन पाया जाता है, क्योंकि ये एक तरह से नाइट्रोजनी बेस है, तो इस इसलिए ये महत्वपूर्ण है, तो हमें ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन ऑर्गन्स के रूप में यहाँ कई डिफरेंट स्ट्रक्चर पाई जाती है, जैसे कि गिल्स। गिल्स के बारे में आपको पता ही है कि जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं उनमें गिल्स पाए जाते हैं। तो एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स होंगे जैसे कि प्रोन है, वो गिल्स के द्वारा श्वसन की क्रिया करते हैं और श्वसन की क्रिया में वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है।
दूसरी जो स्ट्रक्चर है वो बुक गिल्स हैं। एक्चुअली होते तो गिल्स ही हैं, लेकिन ये बुक्स के फॉर्म में पाए जाते हैं, तो इसलिए इनको बुक गिल्स कहा गया है। जैसे कि यहाँ ये लिमुलस जो है, यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है एक बुक के समान दिखाई पड़ती है, इसलिए इसको बुक गिल्स नाम दिया गया है। गिल्स ही हैं, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे, लेकिन ये बुक के फॉर्म में पाए जाते हैं। Gills which are shape like pages of book, जैसे कि एग्जाम्पल है लिमुलस, जिसको हॉर्स शू क्रैब कहते हैं, हॉर्स शू क्रैब के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है बुक लंग्स, जिनको हम पल्मोनरी सैक के नाम से जानते हैं। Found in certain, found in certain air breathing arachnids arthropods. Arachnids जिसमें हम स्पाइडर शामिल होते हैं, स्कॉर्पियन शामिल होते हैं, तो आप ये बात भी ध्यान रखेंगे जो स्कॉर्पियन है उनमें एक्स जो रेस्पिरेशन है उसके लिए बुक लंग्स पाए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक, अ, मकड़ी दिख-, दिखाई गई है, तो मकड़ी में इस तरह की जो आपको स्ट्रक्चर जो दिखाई दे रही है ये बुक लंग्स है। लास्ट जो टाइप्स का जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के रूप में पाया जाता है वो ट्रेकियल सिस्टम है, और जितने भी इंसेक्ट हैं उनमें ये ट्रेकियल सिस्टम पाया जाता है, यानी इंसेक्ट में रेस्पिरेशन के लिए ट्रेकिया पाए जाते हैं। जैसे कि यह ट्रेकिया है, तो ट्रेकिया बाहर की तरफ सीधे बॉडी के बाहर की तरफ इसमें बहुत सारे छिद्र होते हैं जिनको स्पाइरेकल्स के नाम से जानते हैं। ये, उम, सीधे ही बाहर से, अ, वायु को अंदर लेकर फिर रेस्पिरेशन की प्रोसेस करते हैं। नेक्स्ट है सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम यहाँ पर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में आप जानते हैं कि इसमें जो, अ, जो वेसल्स होती हैं उनके बीच में कैपिलरीज नहीं पाई जाती हैं। साथ ही साथ जो टिश्यू होते हैं उनके ऊपर ही ब्लड, यानी जो टिश्यू होते हैं वो रक्त में या फ्लूइड में डूबे हुए पाए जाते हैं, यानी वो बात लिए हुए होते हैं। हार्ट, अ, कैसा होता है? डोर्सल साइड में पाया जाता है। इनमें जो हृदय होता है वो डोर्सल सरफेस पे होता है विथ ब्लड साइनसेस। इसमें ब्लड साइनसेस पाए जाते हैं। साइनसेस का मतलब होता है छोटे-छोटे सैक लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है। ब्लड is called haemolymph. इनमें पाए जाने वाले ब्लड को हीमोलिम्फ कहा जाता है। ब्लड is colourless. Blood जो होता है वो कलरलेस होता है, लेकिन इन मेंबर ऑफ क्रस्टेशियंस, क्रस्टेशियंस में यानी जिसमें प्रॉन शामिल होते हैं, it contains a pigment that is called haemocyanin. एक पिगमेंट्स पाया जाता है जिसको हीमोसाइनिन कहते हैं, और हीमोसाइनिन में जो, अ, पदार्थ जो होता है वो कॉपर पाया जाता है, कॉपर के साथ में प्रोटीन पाई जाती है। तो इनमें क्रस्टेशिया में कलर युक्त रक्त पाया जाता है और बाकी जितने भी हैं उनमें कलरलेस पाया जाता है। तो यहाँ पर ये बात ध्यान रखेंगे कि फाइलम आर्थ्रोपोडा के कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनमें हीमोसाइनिन पिगमेंट पाया जाता है, जैसे कि ह्यूमंस के संदर्भ में हीमोग्लोबिन पिगमेंट्स पाया जाता है। नर्वस सिस्टम आर्थ्रोपोडा में कैसा होगा? वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम पाया जाएगा। Central nervous system contains single nerve ring पाई जाती है and solid double nerve cord पाई जाती है, यानी इनमें डबल नर्व कॉर्ड पाई जाती है और वो भी सॉलिड होती है। होलो जो नर्व कॉर्ड होती है वो कोडेट्स में पाई जाती है, जबकि जो नॉन कोडेट्स होते हैं उनमें जो नर्व कॉर्ड है वो सॉलिड फॉर्म में पाई जाती है। Every segment has segmented ganglia, जितने भी जो सेगमेंट होंगे उन सभी सेगमेंट में गैंग्लिया पाए जाते हैं। सेंसरी ऑर्गन्स के रूप में यहाँ पर एंटीना पाए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर एंटीना भी आपको दिखाई पड़ते हैं। सिंपल आईज पाई जाती है, जैसे कि यहाँ पर आपको सिंपल आई, तीन सिंपल आई, एक तो ये रही सिंपल आई, ये रही और ये तीन सिंपल आईज इनमें पाई जाती है। कंपाउंड आईज भी इन पाई, पाई जाती है, जैसे कि कंपाउंड आईज ड्रैगन फ्लाई में आपको दिखाई पड़ रही है। स्टेटोसिस्ट, स्टेटोसिस्ट जो कि बैलेंस ऑर्गन के रूप में जानते हैं, यानी स्टेटोसिस्ट बैलेंसिंग ऑर्गन है। तो ये जैसे कि जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनमें विशेष रूप से ये डेवलप होता है, हालांकि जो हवा में जो घूमते हुए पाया जाता है उनमें भी ये पाया जाता है, लेकिन एक्वेटिक जो इंसेक्ट होते हैं उनमें विशेष रूप से इनका डेवलपमेंट होता है, जो कि बॉडी का बैलेंस करने में मदद करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। Generally these animals are unisexual, ये एनिमल्स यूनिसेक्सुअल होते हैं, एक लिंगी होते हैं, जिनको हम डायोसियस कहते हैं। डायो का मतलब हो गया दो, सी एस मीन्स डिपेंड होना, दो के ऊपर डिपेंड होने का मतलब हो गया कि एक मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं। एंड सम आर बाइसेक्सुअल, लेकिन कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो कि बाई बाइसेक्सुअल होते हैं, द्विलिंगी होते हैं। उसमें एग्जाम्पल है बार्नेकल्स, बार्नेकल्स का आप नाम ध्यान रखेंगे। सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म is present होता है, यानी अगर मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं तो दोनों में लैंगिक विविधता पाई जाती है, यानी मेल और फीमेल पहचान सकते हैं। फर्टिलाइजेशन यूजुअली इंटरनल होता है, यानी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बहुत कम होता है। They are mostly oviparous, oviparous होते हैं, अंडे देने वाले होते हैं आर्थ्रोपोड्स, लेकिन कुछ आर्थ्रोपोड्स ऐसे होते हैं जो कि विविपेरस होते हैं, यानी बच्चे देने का काम करते हैं, जैसे कि स्कॉर्पियन, स्कॉर्पियन बेबी प्रोड्यूस करता है, बेबी स्कॉर्पियन प्रोड्यूस करते हैं। बर्नेकल्स शायद आपने देखे नहीं होंगे, ये जो टर्टल है इसके आगे की तरफ जो इस ये एनिमल्स है ये बर्नेकल्स होते हैं।
नेक्स्ट है डेवलपमेंट, परिवर्तन कैसा होता है इनमें। तो डेवलपमेंट में बी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डेवलपमेंट डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। इनडायरेक्ट होने का मतलब होता है कि वहाँ पर एक लार्वा अवस्था पाई जाती है। डायरेक्ट डेवलपमेंट का एग्जाम्पल पूछा जाए तो सिल्वर फिश इसका एग्जाम्पल है, सिल्वर फिश जिसको लेपिस्मा कहते हैं। और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट में बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनके बारे में आप ध्यान रख सकते हैं, जैसे कि बटरफ्लाई है, मॉथ्स है, मच्छर है, इन सब में एक लार्वा अवस्था पाई जाती है। तो कौन से में कौन सी लार्वा अवस्था पाई जाती है, क्योंकि कई बार ये पूछ लिया जाता है, तो हमें ध्यान में रखना है। कैटरपिलर लार्वा पाया जाता है, वो बटरफ्लाई का लार्वा होता है और मॉथ्स में भी कैटरपिलर लार्वा होता है। ग्रब जो लार्वा होता है वो हनी बी का लार्वा होता है। मैगट जो लार्वा होता है वो हाउस फ्लाई का लार्वा होता है। रिंगलर जो लार्वा होता है वो मॉस्किटो का लार्वा होता है। तो इनके बारे में आपको ध्यान में रखना है। ये बात हुई फाइलम आर्थ्रोपोडा के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में। अब कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि लिमुलस, जिसको हॉर्स शू क्रैब कहते हैं, ये है लिमुलस। नेक्स्ट है पेलमनियस, इसको स्कॉर्पियन के नाम से जानते हैं, ये रहा स्कॉर्पियन जिसको बिच्छू भी कहते हैं। कैंसर, केकड़ा, कार्सिनस, पेलेमनोन, प्रॉन, प्रॉन्स आप जानते ही हैं, ये प्रॉन है। बॉम्बेक्स, बॉम्बेक्स मोराई, सिल्कवर्म, ये रहा बॉम्बेक्स मोराई जिसे रेशम प्रोड्यूस किया जाता है। Apis, Apis cerana, Apis dorsata, Apis indica, ये हनी बी की अलग अलग स्पीसीज होती है, ये जैसे कि बी दिखाई गई है। इसके अलावा कई स्पाइडर की स्पीसीज है। मॉस्किटोज अलग अलग प्रकार के होते हैं, जैसे कि एनाफ्लिस मॉस्किटो होते हैं, क्यूलेक्स मॉस्किटोज होते हैं। तो ये और भी हम जानेंगे, उनके बारे में हम जानना है, वो हमें क्लासिफिकेशन, जब हम फाइलम आर्थ्रोपोडा के क्लासिफिकेशन को डिटेल से जानेंगे उसमें हम इन एनिमल्स के बारे में और विस्तार से जानेंगे। अब हम यहाँ पर सिर्फ आउटलाइनिंग की बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ फाइलम आर्थ्रोपोडा के बारे में। इन सेवन सब फाइला के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। उम्मीद है आपको फाइलम आर्थ्रोपोडा के कैरेक्टर्स, जो जनरल कैरेक्टर्स हैं, वो समझ में आए होंगे। Thank you, thank you to all.